नमस्कार साथियों, study iq pcs में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ एक बहुत ही खास मेहमान है, shekhar chaudhary सर। ये यूपी गवर्नमेंट में तहसीलदार रह चुके हैं और इस समय study iq में हमारे साथ ये बच्चों को पॉलिटी, गवर्नेंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन पढ़ाते हैं। शेखर सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you Rahul sir, good evening to everybody, thank you.
तो शेखर सर, आपकी जो ये जर्नी रही है इसके बारे में थोड़ा सा विवरण दे दीजिए हमें।
शुरू से शुरू करते हैं तो that is कि मुझे बोर्डिंग स्कूल में पढ़ने का मौका मिला। मैं नवोदय विद्यालय में था। सो, वहाँ पर मैंने हिंदी मीडियम और इंग्लिश मीडियम दोनों में पढ़ाई करी। Six to nine it was Hindi medium. उसके पश्चात मैंने साइंस का स्टूडेंट था, ग्रेजुएशन किया साइंस में। और क्योंकि पारिवारिक पृष्ठभूमि ऐसी थी कि फादर पुलिस में थे, तो एक आपको पहले से ही एक सांचा मिल जाता है। सो एक प्रयास था कि मैं सिविल सर्विसेज की तरफ जाऊंगा। एट द सेम टाइम मैं चाहता था कुछ प्रोफेशनल कोर्स भी कर लूँ। सो मेरा मास्टर्स में मैनेजमेंट में हो गया था निफ्ट कोलकाता में। तो वो एकदम से दूसरी टाइप की जर्नी थी। उसके बाद मेरा प्लेसमेंट्स हुआ, मुंबई गया, पर ये साथ में पढ़ाई चलती रही। और मुंबई से आने के बाद मैंने 2012 में दिल्ली में आया कुछ समय के लिए अपने एक मित्र के पास। उसने मुझे सब कुछ बताया और वहाँ से तैयारी शुरू हुई। सो फिर 2015 में एग्ज़ाम निकला था और 16 ऑनवर्ड्स मैं जॉब कर रहा था UPPCS में।
तो शेखर सर, जो आपकी जर्नी है उससे बहुत सारे बच्चे रिलेट कर पाएंगे। जैसे आपकी फील्ड कुछ और थी, आपका लैंग्वेजेस का भी कॉन्फ्लिक्ट था, आपने पहले किसी और लैंग्वेज में पढ़ा, फिर दूसरी लैंग्वेज ली आपने, और साथ ही साथ डिफरेंट सिटीज़ में आपको रहने का अवसर मिला या प्रिपरेशन के लिए आना पड़ा।
जी,
तो हमारे जो स्टूडेंट रहते हैं उनकी भी लाइफ की जो सिचुएशन रहती है वो ऐसी ही रहती है। तो वो मोटिवेटिंग फैक्टर क्या था आपके लिए कि जब आपने डिसाइड किया कि ये UPSC की तरफ या गवर्नमेंट जॉब्स की तरफ जाना है?
तो सबसे पहले तो सर पारिवारिक पृष्ठभूमि जैसे मैंने बताया और हिंदी हार्टलैंड से आने के कारण, सो एक आपके आसपास मैं एस एस पीज़ को देखता था। अभी तो हमारे पास इंटरनेट जैसी सुविधा है, पर उस समय तो इतना पेनिट्रेशन नहीं था इंटरनेट का। सो अलग-अलग जगहों पे रहना और वहाँ पर प्रशासन को देखना, इवन स्कूल में एनसीसी, मुझे याद है मैं एनसीसी में था तो एक दिन डीएम साहब आ रहे थे तो उनको जय हिंद करने के लिए खड़ा करा गया था। सो ऐसे कुछ स्कूल से, कॉलेजेस से, समाज से हमें इनपुट्स मिलते रहते हैं जो कि हमें इस जर्नी की तरफ ले जाते हैं। और जहाँ तक आपने चैलेंजेस की बात करी तो मैं मानता हूँ अब तो चैलेंजेस बहुत कम हो गए हैं, क्योंकि जैसे क्वालिटी कंटेंट है और उतनी ही क्वालिटी वाली क्लासेस अच्छे टीचर्स के साथ आज बहुत ही कम दाम पे और अपने घर पे ही लोगों को मिल जाते हैं। तो उस समय तो ये चैलेंज था, दिल्ली में रहना इतना कॉस्टली है और पोल्यूशन है, So I think things are better now.
Shekhar sir, challenges पे थोड़ा इन डेप्थ हम लोग बात करेंगे। उसके पहले आपने दो चीज़ें बताई। आपने बोला कि जैसे हिंदी हार्टलैंड से आते हैं, आपने समाज की बात करी, आपने डीएम को देखा, आपकी जैसी भी लाइफ रही, आपको वहाँ से मोटिवेशन मिला।
जी। जी जी।
लेकिन एक दूसरा फैक्टर भी आता है, वो दूसरा फैक्टर ये रहता है कि क्या समाज के लोग क्या कहेंगे, वो तो एक नेगेटिव वे में भी काम करता है। तो ये तो ठीक है, आपके लिए मोटिवेटिंग फॉर्म में आया था, तो क्या कभी ये नेगेटिव वे में आया था कि रिश्तेदार भी हैं, दोस्त भी हैं, बाकी सब लोग क्या कहेंगे, निफ्ट से ऑफर है, इधर का है, तुम कहाँ प्रिपरेशन करने जा रहे हो, ये चीज़ भी आती है, तो आपने इसको कैसे डील किया था?
जी आ, सर मेरे हिसाब से एक तो कनेक्टिविटी इतनी थी नहीं उस समय, आज ज़्यादा है। तो रिश्तेदार तो सभी के होते हैं, दोस्त यार भी सभी के होते हैं, और उन्हीं रिश्तेदारों में बहुत अच्छे जो आपको मोटिवेट करते हैं वैसे भी होते हैं, रोल मॉडल्स भी मिल जाते हैं। सो, ऐसा ही मेरे साथ भी था, एक मिक्स बैगेज। और जहाँ तक कि आपको अपने डिसीजंस लेने हैं because it's your life, और यदि आप सही मायने में बहुत ही बेसिक्स चीज़ चल करते चलेंगे तो कोई भी डिफ़िकल्टी नहीं आती है। जैसे कहा जाता है कि simplicity is the best policy, right? Simplicity highest degree की एक्सीलेंस है। बेसिक पढ़ाई करनी है, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना है और बैलेंस लाइफ जीनी है। आसपास की ज़िंदगी तो हमें ऑफिस में जाने के बाद भी प्रभावित करेगी। अभी रिश्तेदार हैं तो वहाँ एम पी एम एल ए होंगे, वहाँ पर बड़े बड़े दबंग भी हो सकते हैं। तो हम कितना प्रभावित होते हैं वो हमारी आंतरिक शक्ति पे ही डिपेंड करता है और उसको हम अपने प्रयासों से मजबूत कर सकते हैं। सो, मेरे हिसाब से ये कोई बड़ा चैलेंज नहीं था। साथ में मीनिंग ढूंढना किसी भी चीज़ में कि आप क्यों जा रहे हैं उसकी तरफ, वो एक बिगर पिक्चर है। सो, एक तो ये भाव भी था मेरे में कि मुझे अपने को प्रूफ भी करना है। सो, अपने को प्रूफ करना, रिश्तेदारों में भी प्रूफ करना, तो दैट इज़ अकम्प्लिश्ड. उसके अलावा पब्लिक सर्विसेज तो अपने आप में इतना बड़ा प्लेटफॉर्म है और भारत में यंग लोगों के लिए इससे बेहतर क्या हो सकता है कि आप लार्जेस्ट पॉपुलेशन को प्रभावित कर सकते हैं और वास्तव में कर सकते हैं उसको प्रभावित। तो ये कुछ चीज़ें थी जिसको जिससे उत्साह बढ़ता था हमेशा।
शेखर सर, मैंने आपके इंग्लिश के लेक्चर्स भी देखे हैं जहाँ पे आप इंग्लिश बोलते हो और आपकी हिंदी इतनी फ्लुएंट है, लेकिन इनिशियल डेज में जैसा कि आपने कहा कि ये जो हिंदी से इंग्लिश में आपने ट्रांजिशन किया था वो कितना आसान या मुश्किल था, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे रहते हैं जिनकी ग्रेजुएशन हिंदी में होती है बट स्टडी मटेरियल इंग्लिश में अवेलेबल रहता है, तो डिफ़िकल्टी फेस करते हैं, तो उनके लिए आपका क्या सजेशन है?
तो मेरे हिसाब से भाषाओं पे तो जितनी भाषाओं पे अच्छी पकड़ हो सकती है वो एक पॉजिटिव ही है। और हम ये देखते हैं कि ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो विभिन्न भाषाओं में पढ़ के और अपना मीडियम चेंज कर लेते हैं, और हिंदी भाषी या अंग्रेजी माध्यम केवल एक माध्यम है, उसमें हतोत्साहित होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जैसे जो जैसे मैंने शुरुआत में हिंदी मीडियम में पढ़ा, फिर अंग्रेज़ी में पढ़ लिया और फिर जाके हिंदी में कार्य करना, तहसील स्तर पे तो हर चीज़ हिंदी में है, तो डिक्शनरी से सहायता भी लेनी पड़ती थी। अधो हस्ताक्षरी मतलब undersigned, it was difficult to write. So challenges हैं और भाषा तो एक गेम की तरह है, आपको जैसे जैसे इंटरेस्ट आता है चीज़ें बदलती जाती हैं, तो कभी ऐसा बहुत बड़ा चैलेंज नहीं लगा और किसी को भी इसमें परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। आपको इनिशियली दो तीन महीने का कुछ भी दिक्कत हो सकती है। जैसे मैं ये एक और पर्सनल एग्जांपल बताता हूँ। मेरा कज़न है मयंक राणा फ्रॉम शामली डिस्ट्रिक्ट, वो हिंदी मीडियम में पढ़े, आईआईटी बीएचयू से करा इंग्लिश मीडियम में, पर यूपीएससी में हिंदी मीडियम रखा, अभी आईआरटीएस ऑफिसर हैं। सो आई थिंक कुछ चीज़ें समाज में जो चलती हैं वो वास्तविकता से परे हैं।
एफर्ट डालेंगे तो अल्टीमेटली हो जाएगा शायद ये।
बिल्कुल, सब एफर्ट्स का ही गेम है।
आपने अपनी प्रिपरेशन को लेके बोला था कि simplicity is the best policy, तो क्या प्रिपरेशन के टाइम भी आपने ये फिलोसफी फॉलो करी थी?
जी सर, बिल्कुल करी थी और मैं बहुत ही भाग्यशाली रहा क्योंकि एक मेरे मित्र हैं, वो उत्तराखंड के 2016-17 के टॉपर भी रहे हैं, हिमांशु कफल्टिया, उनके सानिध्य मिला उन्होंने। तो उन्होंने कहा कि देखो भाई, मेरा अपना तीन चार साल का ये अनुभव है कि आप ज़्यादा ऊंचे पेड़ पे लगे हुए फल ना तोड़ें, तो लो हैंगिंग फ्रूट्स वो करें। तो क्या है, रोज़ अखबार पढ़ने लगे आप, एक से डेढ़ घंटा उसे दें, आपकी भाषा पे पकड़ अच्छी होगी, आपका ज्ञान बढ़ेगा। दूसरा, आप एन सी आर टीज़ पढ़ें, सो उन्होंने ये कहा था मुझे। तीसरा, कुछ बेसिक बुक्स हैं, आप एक ही बुक को तीन चार बार पढ़ लीजिए। कुछ ऐसे क्वेश्चन होंगे जो कहीं से भी नहीं आएंगे आपको, चार बुक भी पढ़ के, तो परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। जिस भी संस्था के साथ आप जुड़ रहे हैं उस पर पूर्ण विश्वास करें और बेसिक चीज़ें करते रहें। सही समय पे खाना पीना, थोड़ी बहुत ही एक्सरसाइज भी करना, दोस्तों से भी बात करना। तो हम देख रहे हैं कि जो आ, हमारा आजकल का सिनेरियो है, वहाँ पर लोग बहुत ही एक्सट्रीम एंड्स पे चले जाते हैं, फिर डिप्रेशन जैसी चीज़ें आती हैं। तो फुटबॉल खेलना भी उतना ही ज़रूरी है। विवेकानंद जी ने भी कहा था कि गीता को समझना है तो आपको अपने को पुष्ट करना पड़ेगा। सो मेरे ख्याल से ये भी जर्नी ऐसी है,
जितना सिंपल रखेंगे प्रोसेस उतना आसान रहेगा।
बहुत ही बिल्कुल।
अच्छा शेखर सर, आपने गवर्नेंस को, प्रशासन को, शासन को बहुत करीब से देखा है, तो इसमें आपकी जो जॉब प्रोफाइल थी उसको रिलेट करके कुछ आप बता सकते हैं, आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा था?
मुझे नायब तहसीलदार का पद मिला था 2015 में, मेरा पेपर क्लियर हो गया था, तो मैं 2016 में ट्रेनिंग करने गया और वहाँ पर मैंने रेवेन्यू के बेसिक्स सीखे। हरदोई में हमारा ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट था, केटीएस बोलते हैं उसे। सो वहाँ पर सब बेसिक्स सीखे रेवेन्यू के, पुलिस के साथ थोड़े रूबरू हुए, थाने में कैसे कार्य होता है, क्योंकि मजिस्ट्रेसी का एक ऑर्डर है, मजिस्ट्रेसी का ऑर्डर भी है, वो आपको मजिस्ट्रेटिव पावर है, जो कि बहुत सारी पावर एसडीएम या डीएम के पास भी है। जब आप ग्रामीण लेवल पे ग्राउंड पे जाके काम करते हैं वो बहुत ही अलग है जो हमें किताबों में पढ़ाया जाता है या टीवी पे जो रिपोर्टिंग होती है वो भी।
वहाँ की जटिलताएं, क्योंकि हमारा समाज विभिन्न जातियों में, वर्गों में बटा हुआ है और आज भी जो अंतिम व्यक्ति है उसके पास इतनी पावर या इतनी समझ भी नहीं है कई बार कि वो गवर्नमेंट तक कैसे पहुँचे। सो गवर्नमेंट के ऑफिस से निकल के लोगों तक जाना ही गवर्नेंस है। यही कार्य जैसे बहुत सारे मैं याद करके बता सकता हूँ आपको, जैसे पीडीएस शॉप्स में जाना और उनकी जांच करना, तो ये क्वालिटी और एफिशिएंसी को इंश्योर करता है। इसके अलावा रेवेन्यू जो भी जनरेट होता है उसको कलेक्टर के अकाउंट में जमा करवाना। इसके अलावा यदि मेले हो रहे हैं, जैसे शिवरात्रि के मेले में जाना, तो सांप्रदायिक सौहार्द को बरकरार रखना, या फिर लैंड रिफॉर्म से रिलेटेड चीज़ें हैं, या फिर आपके तहसील दिवस, ब्लॉक दिवस, थाना दिवस, इन सब में जाना, तो ये अपने आप में ग्रीवेंस रिड्रेसल से संबंधित चीज़ें हैं। आपके जो खसरा खतौनी से रिलेटेड छोटी छोटी चीज़ें हैं, लोगों तक पहुंचाना। 2017-18 में उत्तर प्रदेश में जब गवर्नमेंट जीत के आई थी तो उनका एक उद्देश्य था, एक प्रॉमिस था कि हम ऋण माफ़ी करेंगे, ऋण मोचन स्कीम। सो उसमें टेक्नोलॉजी का भी यूज़ है, साथ में उसमें चिन्हित करना लोगों को कि किन के पास दो हेक्टेयर से कम ज़मीन है। तो बहुत ही सुखद अनुभव रहा और ये जब क्लास में पढ़ाने को मिलता है तो और बेहतर हो जाता है।
क्योंकि उस समय आप किताबों से नहीं अपने अनुभव से पढ़ा रहे होते हैं, तो उस जो निखर के आती है, जिस जो एक्सपीरियंसेस आप देते हैं, वो स्टूडेंट उससे रिलेट कर पाता है एक बेटर वे में।
बिल्कुल बिल्कुल। जैसे एक और छोटी सी घटना बताऊंगा।
बिल्कुल।
तो जैसे ग्रामीण क्षेत्र में आपको पता है कि बैल सांड ये घूमते हैं कई बार, तो एक बार एक जो कृषक थे परिवार से ही व्यक्ति को एक बैल ने मार दिया उनके ही खेत के पास। सो वहाँ पर जाना, फिर ये देखना कि यदि आपके पास भूमि है तो सरकार के पास मुआवजा या एक दुर्घटना बीमा योजना थी तो उसको रजिस्टर कराना। तो ऐसी छोटी छोटी सी चीज़ें हैं। अब वहाँ भीड़ भी लग गई है, डीएसपी साहब आ गए हैं, एसडीएम भी आ गए हैं, मैं भी नया खड़ा हूँ, देख रहा हूँ कैसे चीज़ें हो रही हैं, पता नहीं है कि क्या वास्तविकता में चीज़ होती है। तो सांड ने पटक दिया है, उसमें भी चीज़ों को मैनेज करना, क्योंकि ये छोटी छोटी सी चीज़ें ब्लोन आउट ऑफ प्रोपोर्शन हो जाती हैं हमारे समाज में।
तो शेखर सर, जो आप ये तहसीलदार पोस्ट से आप टीचिंग की तरफ आए, इंटरेस्ट तो खैर आपका रहा ही है, तो ये स्विच या ये ट्रांजिशन कब आपने डिसाइड किया कि अब दूसरी फील्ड में जाना, अब स्टूडेंट को एम्पावर करना, ये थॉट कैसे आया?
Sir, at the time of preparation ही मैं पढ़ाने लग गया था। जैसे करियर लॉन्चर्स है, टाइम, ऐसे इंस्टीट्यूट से जुड़ गया था वहाँ पर, क्योंकि जीएस तो हम पढ़ ही लेते हैं और जो इकॉनमी वाला सेक्शन है वो मैं बैंकिंग और एसएससी के लोगों को पढ़ाता था, एस्पिरेंट्स को। तो उसमें बहुत ही मज़ा आता था, आपको अपने को एक्सप्रेस करने को मिलता है। जब मैं ब्यूरोक्रेसी में गया तो वहाँ भी मुझे काम करने में भी मज़ा आया, पर एट द सेम टाइम क्योंकि मैंने पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन भी पढ़ लिया था, सो मेरा पब्लिक पॉलिसी की तरफ रुझान बेहतर होने लगा। सो मुझे ऐसा लगा कि मैं और बेहतर कर सकता हूँ अगर मैं एक ऐसे जगह पे आऊँ जहाँ कम्युनिकेशन का और डायरेक्ट मीडियम है। और मेरे ख्याल से जैसे गुरु चाणक्य बोलते हैं कि शिक्षक कभी साधारण नहीं होता, सो मुझे ये प्लेटफॉर्म मिला है, मैं और खुश हूँ। और किताबें पढ़ना हमेशा से ही हॉबी रहा है, और ऑब्जर्व करना, चीज़ों पे वार्तालाप करना, डिस्कशंस करना मेरे लिए विन विन सिचुएशन है। आई बिलीव कि मेरा जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है उसको जब मैं स्टूडेंट्स के साथ शेयर करता ही हूँ तो उनको भी पढ़ने में मदद मिलती है।
बिल्कुल शेखर सर, जो एडमिनिस्ट्रेशन में जो आपका लॉस हुआ है वो मेरे ख्याल से टीचिंग फील्ड में बहुत सारे स्टूडेंट का गेन है।
यस,
एक चाणक्य जो है बहुत सारे चंद्रगुप्त बना सकता है, जिस फील्ड के लिए आप आए हुए हैं।
यस।
तो सर आपने सारी सारी चीज़ें देखी हुई हैं, आपने पढ़ा भी है, पढ़ाया भी है, एडमिनिस्ट्रेशन में भी है। अब अगर कोई स्टूडेंट आपसे गुरु मंत्र पूछता है कि सर अब आपने सब कुछ देख लिया, कुछ गुरु मंत्र दे दो जिससे मेरी pcs की या कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन क्लियर हो जाएगी, तो उसको आप क्या सलाह दोगे?
हम्म। सर मैं जब भी कोई भी पढ़ाने जाता हूँ तो मैं ये मानता हूँ कि आपको एक एग्ज़ाम्पल ले सकते हैं, जैसे आप जिम को एक एग्ज़ाम्पल ले लें। आप जब पहले दिन जाते हैं आप घबराए हुए होते हैं, वहाँ पर इतने बड़े बड़े डंबल्स लोग उठा रहे हैं और you can not pick five K Gs also. But ऐसे ही हर प्रोसेस एक केवल और केवल इनहेरिटेंस में जो आपको मिलता है वो छप्पर फाड़ के मिल सकता है, नहीं तो और के लिए आपको इंच बाय इंच संघर्ष करना पड़ता है। सो, जैसे आप स्पोर्ट्स की पर्सन की जर्नी होती है, ऐसे ही आपकी जर्नी होगी। धीरे धीरे स्टार्ट करें। अखबार पढ़ने की आदत नहीं होगी, शुरू में बोरिंग लगेगा। किताबें पढ़ने की आदत नहीं होगी, बैठने की आदत नहीं होती है। थर्टी मिनट्स बैठना भी संघर्ष हो जाता है क्योंकि आपके विचार इधर उधर डोल रहे हैं। सही समय पर खाना, सही छः सात आठ घंटे सोना बहुत ज़रूरी है, और अपने को उस प्रोसेस में ढालना, being a vessel. So vessel is जैसा भी उसमें वेसल मतलब पानी की तरह है, आप जिस भी वेसल में जाना चाहते हैं वैसे हो जाएं। तो अपने को बड़ा करना, सोचना बड़ा कि हाँ यार क्यों नहीं होगा।
तो शेखर सर, इसी दौरान जो हमारे स्टूडेंट प्रिपेयर करते हैं, एक पज़ल रहता है उनके सामने कि बड़े एग्जामिनेशन से छोटे एग्जामिनेशन पे शिफ्ट करें या छोटे एग्जामिनेशन से दूसरे एग्जामिनेशन पे शिफ्ट करें। जैसे कोई यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहा है, वो सोचता है state pcs की करूं या state pcs की कर रहा है तो यूपीएससी की उलझन में रहता है। तो इसका क्लियर कट डिमार्केशन क्या होना चाहिए कि कोई संशय में या दुविधा में ना पड़े?
इसके कई पहलू हो सकते हैं। एक तो सब्जेक्टिव चीज़ है, दूसरा मेरे हिसाब से तो बड़े एग्ज़ाम की तैयारी पहले करनी चाहिए, क्योंकि मुझे इसका बहुत लाभ हुआ। मैंने यूपीएससी की तैयारी शुरू करी और सी सेट भी करा, मेरा ए सी आई ओ आई बी निकला, बैंक क्लर्क निकला, बैंक पी ओ निकला एक ही साल 2014-15 में।
और फिर तैयारी करते करते pcs भी निकल गया। क्योंकि आप देखेंगे pcs एग्जाम्स में भी वही चीज़ पूछी जा रही है। हाँ, उसका लेवल थोड़ा सा कम है, पर आपको कार्य भी वही करना है। आप डीएसपी के कार्य और एसएसपी के कार्य में बहुत बड़ा अंतर नहीं है, दोनों ही सुपरवाइजरी ऑफिसर हैं। एसडीएम के कार्यों में, डीएम के कार्यों में कोई बड़ा अंतर नहीं है। एसडीएम का जो रोल है मजिस्ट्रेसी, वो तहसील लेवल पे है और डीएम के अंतर्गत पाँच छः एसडीएम्स हो सकते हैं। सो सेम वर्क है, थोड़ा सा स्फेयर बड़ा है। अगर आप यूपीएससी की तैयारी करेंगे तो इसमें भी फ़ायदा है, और साथ में अगर आप pcs को भी टारगेट करना चाहते हैं उसमें भी कोई दिक्कत नहीं है। वहाँ से आप बढ़ा सकते हैं लेवल अपना कभी भी, और यहाँ से आप घटा सकते हैं, और उसमें भी बहुत ज़्यादा अंतर नहीं है। जैसे मैंने कहा, वहाँ पर भी चैलेंजिंग क्वेश्चन आते हैं, वहाँ पर भी वो लोग आपके साथ कंपटीशन में हैं ही जो यूपीएससी दे रहे हैं, क्योंकि मैं, मैं मेरे दोस्त सबने ही यूपीएससी दिया, pcs भी दिया, और pcs की डायरेक्ट तैयारी करना चाहते हैं, दैट्स ऑल्सो गुड। पर मेरे हिसाब से आपको दम लगा के तैयारी करनी चाहिए, कुछ रह ना जाए बस।
आप किसी के लिए भी प्रिपेयर करें, पूरा दम दें, पूरा एफर्ट दें, अपना बेस्ट दें।
यस,
तो शेखर सर, आपने इतने सारे स्टूडेंट्स को देखा है, सक्सेसफुल होते हुए देखा है, कोई तीन क्वालिटी मुझे बता दीजिए जो आप स्टूडेंट में देखना पसंद करते हैं, जिससे आप ये फिगर आउट कर सकते हैं कि ये स्टूडेंट के चांसेस क्वालिफाई करने के ज़्यादा है।
मेरे अनुभव में जो लोग रोज़ न्यूज़पेपर पढ़ते हैं, क्योंकि आपका जो डे स्टार्ट होता है वो डे के एंड को भी डिफाइन करता है कहीं ना कहीं। अगर आप सुबह को ही, जैसे एक इंग्लिश में कोट है, eat that frog in the morning, अगर आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो यू सेट द डे. उसके बाद आपको अकम्प्लिशमेंट की भाव आता है। दूसरा, यदि आप कंसिस्टेंसी बनाए रखते हैं, कंसिस्टेंसी का मतलब ये है कि ऐसा नहीं है मशीन बन जाना है, आप एक आध दिन घूमने भी चले जाइए, पर ऐसा नहीं होना चाहिए आप पंद्रह दिन के लिए गायब हो गए फिर शुरू कर रहे हैं, तो उसमें कोई भी ऑर्गेनिक लिंकेजेस रह नहीं जाता है। और तीसरा है परसेवरेंस, आपको तितिक्षा जो है ना कि एंड्योर करने की, if it can be endure, endure it, don't shout, don't make noise, go.
अंत में शेखर सर, कोई एक ऐसी क्वालिटी जो कि बहुत हार्मफुल साबित होती है pcs जर्नी में?
मैं रिलेट कर सकता हूँ कि ज़्यादा इधर उधर जिसे हम कहेंगे चीज़ों को देखना, आजकल के युग में मैं उसे रिलेट करूँगा सोशल मीडिया से। आपको किताबें पढ़ने की आदत होनी चाहिए, रीडिंग हैबिट बनाइए, क्योंकि जब आप ऑफिसर बनेंगे आपको अपने हाथ से रिपोर्ट लिखनी होगी। आप अपने आपकी जो रिपोर्ट है, यदि आप मजिस्ट्रेट होंगे, सुप्रीम कोर्ट में भी मान्य है, यदि आपने लिख दिया और आपने स्टैंप लगा दिया मजिस्ट्रेट का, एसडीएम का, तहसीलदार का, तो इट इज़ एविडेंस, वो आपको हाथ से ही लिखना है, पेपर में भी हाथ से ही लिखना है। सो ये बैलेंस वॉचिंग एंड राइटिंग दोनों ही बहुत ज़रूरी है। तो पढ़ने की आदत और बैठने की आदत 35 मिनट्स 40 मिनट्स इस यहाँ तक तो होना ही चाहिए। जैसे जगलिंग जो होती है वो बहुत अच्छी नहीं है, हसलिंग जो है वो बहुत अच्छी नहीं है।
मेहनत करें, डिस्ट्रैक्शन से दूर रहें।
हाँ, डिस्ट्रैक्शन से दूर रहें।
तो साथियों, ये थे हमारे साथ हमारे शेखर सर। हमें उम्मीद है कि जो हमारा ये वार्तालाप है, जो ये संवाद है, आपको पसंद आया होगा।
और आप सभी के लिए बहुत ही अच्छी बात यह है कि शेखर सर आप सभी को पढ़ाने के लिए हमारे state pcs कोर्सेज में आ रहे हैं। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि जो झलक आपने इस इंटरव्यू में देखी है उसका एक रूप जो है आपको क्लास में देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको न केवल अपने सिलेबस रिलेटेड चीज़ें सीखने को मिलेंगी, बल्कि जिस गहरे व्यक्तित्व के शेखर सर व्यक्ति हैं, आपको अपने जीवन के बारे में, लाइफ के बारे में बहुत सारी नॉलेज मिलेगी। तो शेखर सर, आज हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
थैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। और मुझे पूरी उम्मीद है मुझे जो रोल दिया गया है मैं उसमें पूर्ण अपनी मेहनत करके कुछ अच्छा सबके लिए कर सकूंगा, अपने लिए भी और सबसे प्यारे डियर स्टूडेंट्स के लिए।
तो साथियों, इस एपिसोड में हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ध्यान रखिए।